हेलो एवरीवन, मैं आपका अपना फिजिक्स बडी niteen आर्य फ्रॉम आपके यूट्यूब चैनल cbse स्पेशल से आपके लिए लेके आता हूँ कुछ डिफरेंट काइंड ऑफ वीडियोस, कुछ यूनिक काइंड ऑफ वीडियो। तो जैसे कि बच्चों आप मेरे सामने पढ़ रहे हो how to sharp your mind. Yes, आज की जो वीडियो है इसी से रिलेटेड है। बच्चों मेरे पास बहुत सारे कमेंट, बहुत सारे मैसेजेस आए अपने इंस्टा पे कि सर जो Science लेते हैं या जो हमारे क्लास के टॉपर हैं, जिन्हें हम अपने टॉपर मानते हैं, उनकी तरह हमारा अपना माइंड तेज करने के कुछ ट्रिक्स बताइए। तो बेटा लोग देखो, सबसे पहली बात तो कि माइंड सबका शार्प होता है, बट हम कुछ ऐसी गलतियां कंटिन्यूटी में करते रहते हैं या कुछ ऐसी चीजें करते रहते हैं कि हमारा जो माइंड का फोकस है वो थोड़ा डाइवर्ट हो जाता है। तो ये वीडियो उन सब बच्चों के लिए है जो अपना माइंड तेज करना चाहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले तो ये बताऊंगा कि शार्प माइंड क्या है, माइंड की कैपेबिलिटीज क्या है, ऐसी क्या चीजें हैं जिससे हमारा जो फोकस है या जो हमारी माइंड की एक्टिविटी है या जो हमारी माइंड की कैपेबिलिटी है वो थोड़ी सी डिग्रेड हो जाती है, थोड़ी सी डिक्रीज हो जाती है। और सबसे एंड में आपको पता चलेगा कि ऐसी क्या एक्सरसाइज है या हमें क्या करना चाहिए कि हमारा जो माइंड है शार्प हो जाए। तो अभी आपको सबसे पहले क्या करना है, इस वीडियो को देखते हुए हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसको अपने फ्रेंड्स ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है और ऐसी वीडियोस को पाते रहने के लिए हमारा जो टेलीग्राम का चैनल है उसको भी ज्वाइन करना है ताकि आपके पास नोटिफिकेशंस आती रहे। और हमारा जो ये सब्सक्रिप्शन बटन है, जो हमारा सब्सक्राइब है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब वो वाला सब्सक्राइब नहीं कि आ, आ, एक होता है ना कि सब्सक्रिप्शन ले रहे हो, कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं है, सब फ्री ऑफ कॉस्ट है। जैसे कि आपको पता है यूट्यूब पे ऑलमोस्ट सब फ्री ऑफ कॉस्ट होता है कंटेंट। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहली चीज़ कि भाई शार्प माइंड क्या है, है ना, कि हम शार्प माइंड, शार्प माइंड की बात करते हैं तो शार्प माइंड है ही क्या, कि सबसे पहले ये देखते हैं कि आपका माइंड शार्प है या नहीं। आपको लगता है ना कि आपका माइंड शार्प नहीं है, तो आपका भी माइंड शार्प है। दिक्कत क्या है कि जो आप चीजें कर रहे हो उनको थोड़ी सी नहीं करनी है और जो नहीं कर रहे हो उनको करनी है। तो a mind which solves maximum problem, तो ऐसी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आपका माइंड सॉल्व ना कर सके, है ना। ऐसा माइंड जो कि मैक्सिमम प्रॉब्लम सॉल्व कर सके इजीली और साथ ही साथ रिमेंबर रख सके लास्ट लॉन्ग तक। आपकी देखो, आपके दोस्त ने कुछ चुगली की किसी दोस्त की या कुछ भी ऐसी बात या मूवी का कोई सीन आपको लास्ट तक याद रहता है ना, तो आपका माइंड भी शार्प है। साथ ही साथ आपका माइंड भी जो प्रॉब्लम है उन्हें इजीली सॉल्व कर लेता है। हाँ, वो बात अलग है कि आपका जो प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक है वो प्रॉब्लम्स कुछ और होती है, वो स्टडीज से हटके, पॉजिटिव वर्क से हटके, कुछ <laughs> इधर उधर के काम करने में, है ना, या किसी की बुराई करने में, ऐसी चीजें में लगी रहती है। तो ऐसा माइंड जो कि प्रॉब्लम को एकदम से सॉल्व कर दे इजीली, बिना टा-, ज़्यादा टाइम वेस्ट करे, और जो भी चीज़ आप रिमेंबर करो, जो भी चीज़ आप पढ़ो, याद करो, वो लास्ट लॉन्ग तक रहे, उसको हम बोलते हैं शार्प माइंड। ठीक है बेटा, जैसे कि इस पिक्चर में आपको देखने को मिल रहा है कि ये जो, अ, पर्सन है, जो ये आदमी बैठा है, ये एक ही टाइम पे कई सारे काम कर रहा है कि भाई पढ़ भी रहा है, है ना, फ़ोन भी चला रहा है, टू डू लिस्ट भी है इसके माइंड में, ये भी चल रहा है कि अच्छा उसने ये मेल करा था तो उसको रिप्लाई करना है, साथ ही साथ अपना वर्क फ्रॉम होम या जो भी एक्स वाई जेड, टेक्निक्स हैं या फिर जो भी एक्टिविटी है वो सारी की सारी साइमल्टेनियसली कर रहा है। इट मीन्स इसका जो माइंड है वो काफ़ी एक्टिव है और ये अपनी जितनी भी सराउंडिंग्स की चीज़ें हैं उसको ईजिली टैकल कर पा रहा है। तो इस टाइप के माइंड को हम शार्प माइंड की कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं, शार्प माइंड बोलते हैं। जैसे कि आप किसी भी पर्सन से इन्फ्लुएंस होते हो कि यार वो तो बहुत एक्टिव है या फिर अपनी क्लास में वो टॉप आता है या किसी पर्टिकुलर गेम में बहुत अच्छा है, तो इट मीन्स कहते हो ना कि आप यार उसका माइंड बहुत शार्प है, वो ईजिली चीज़ों को ग्रैब कर लेता है और कैच कर लेता है, उसकी कैचिंग पावर अच्छी है, बहुत जल्दी सीख जाता है। तो उस कैटेगरी के माइंड को हम शार्प माइंड कहते हैं। तो सबसे पहले तो भाई शार्प माइंड क्या है, अब उससे मेन काम क्या है कि देखो सबसे मेन चीज है कि हमारा जो माइंडलेस है ना बेटा लोग, वो लिमिटलेस है, उसकी कोई लिमिट नहीं है। तो आप जितना ज्यादा से ज्यादा सोच सकते हो, जितना ज्यादा बड़ा इमेजिन कर सकते हो, फिर उसी चीज को करने के लिए अपने माइंड को कमांड दे सकते हो। देखो सबसे मेन काम क्या है कि हमारा जो माइंड है लिमिटलेस है, कुछ भी कर सकता है। सबसे बढ़िया एग्जाम्पल उसका ये है, सो मैनी एग्जाम्पल्स हैं, बट अगर सुपर कंप्यूटर बना लिया ह्यूमन ब्रेन ने, तो अब ये सोचो कि सुपर कंप्यूटर कितना फास्ट होता है, कितना एक्टिव रहता है, हर चीज एकदम विद योर फिंगर टच पे सॉल्व करके दे देता है। तो वो किसने क्रिएट किया है? वो माइंड ने। तो माइंड जो है वो उससे भी अबव है। तो that is why everyone says कि your mind is limitless, you have so many capabilities. बस आपको क्या करना है, उन पे फोकस करना है, उनको सीखना है, उनके लिए लग जाना है, हार्ड वर्क करना है। ऐसे नहीं कि आपने सोच लिया है और लिमिटलेस है तो उससे हो जाएगा। जो चीज सोच ली है उसको कन्वे करो, उसको वर्क करो, उस पर काम करो, ठीक है। तो हमारा माइंड क्या है, लिमिटलेस है। We can do anything if we can make super computer, so we can do anything. Yes, देखो सबसे पहले क्या था कि एक जगह से दूसरी जगह जाने में बहुत टाइम लगता था, फिर ट्रांसपोर्टेशन आया, फिर एक प्लानट से दूसरे प्लानट पे जाने में भी टाइम लगता था, अब वो भी टेलीपोर्टेशन भी है, या फिर ह्यूमंस ने इतना भी अचीव कर लिया है कि बाहर भी एक होटल बना दिया है, स्पेस होटल भी है, है ना, और टेस्ला की कार भी है, और बहुत सारी ऐसे इन्वेंशन है कि जो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। तो, तो किन्हीं ब्रिलियंट माइंड्स ने या शार्प माइंड्स ने उनको इमेजिन किया और उनको ओवरकम भी किया और उनको कन्वे भी किया रियलिस्टिक ग्राउंड पे वर्ल्ड में। तो जो माइंड की कैपेबिलिटीज हैं वो लिमिटलेस है। आपको बस क्या है कि बड़ा सोचना है, थिंक बिग या इमेजिन बिग, ठीक है। आपको जो इमेजिनेशन पावर है आपकी वो क्या रखनी है, बिग रखनी है, बड़ी रखनी है, ब्रॉड रखनी है। ऐसा नहीं सोचना कि यार नहीं मेरे पास तो कम माइंड है, मुझसे तो होगा ही नहीं। ये जो चीज है ना, सबसे पहले आप इसको ओवरकम करना है। सबसे पहले जो होता है कि एक आपकी होप और जो आपके सोचने का तरीका है कि यस ये प्रॉब्लम मैं अभी सॉल्व नहीं कर सकता, बट कुछ टाइम लेके कुछ चीजें सीख के इस चीज को मैं सॉल्व कर सकता हूँ। मेरा जो माइंड है वो लिमिटलेस है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। इस तरीके से जब आप सोचने से लग जाओगे या स्टार्ट कर दोगे तो जो आपका माइंड की एक्टिविटी है वो ब्रॉड हो जाएगी। और आप जो सबसे पहला स्टेप होता है कि फियर ना करना किसी चीज को, किसी प्रॉब्लम को टैकल करना, वो सीख जाओगे। तो सबसे मेन काम क्या है कि जब भी आपको स्टडीज से रिलेटेड या लाइफ में कहीं पे भी ऐसा लगे कि यार मुझसे नहीं होगा, तो अपने माइंड को थोड़ा सा पोपट बनाओ कि नहीं हो जाएगा भाई, माइंड लिमिटलेस है। यही वाली लाइन याद रख लेना कि अगर मैं ह्यूमन माइंड्स ने सुपर कंप्यूटर बना दिया तो हमारा माइंड कुछ भी कर सकता है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है कि ये छोटी सी प्रॉब्लम नहीं हो रही है, एक बार नहीं होगी, दो बार नहीं होगी, तीसरी बार होगी, चौथी बार होगी, पांचवी बार होगी, किसी की हेल्प लेके होगी, ऑनलाइन देख के होगी, बट होगी जरूर, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं कर सकते आप। तो माइंड लिमिटलेस है, थिंक बड़ा करना है, और शार्प माइंड बता दिया क्या होता है कि जो इजीली याद रख सके और प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक इजी रखे। अब आते हैं कि क्या दिक्कत आती है कि या things that can damage the mind, ऐसी क्या चीजें हैं कि हमारे जो माइंड की एक्टिविटी है, जो हमारे माइंड की कैपेबिलिटीज है, उसको कम कर देता है। देखो बहुत सारी चीजें होती हैं, बट मैंने मेन तीन चीजें आपके लिए ऑब्जर्व करके जो मैंने अपने एक्सपीरियंस से और जो सबने शेयर किया है, जो मैंने काफी लोगों से बात की कि आपको क्या लगता है और जो आजकल हम ज्यादा देख भी रहे हैं। तो देखो हम क्या करते हैं, सबसे पहली चीज वॉचिंग अननेसेसरी थिंग्स ऑनलाइन। आपको भी पता है कि अगर आप अपने कंटेंट से रिलेटेड या पढ़ने से रिलेटेड या कोई भी मोटिवेशनल या बायोपिक देखने लग जाओ तो आप बोर हो जाते हो within half an hour. But अगर आप यूट्यूब शॉर्ट्स जो कि अननेसेसरी है ना, या फिर वो इंस्टा की रील्स देखने बैठ जाओ तो डेढ़ दो घंटा ऐसे ही स्वाइप करते चले जाते हो, स्वाइप स्वाइप स्वाइप। तो इस तरीके से आप अननेसेसरी, अननेसेसरी मीन्स कि आपके ना फील्ड से रिलेटेड है, आपके ना एज से रिलेटेड है, आपके कोई काम की नहीं है, उसको देखते रहते हो, देखते रहते हो। और होता क्या है इसमें, होता है सबसे मेन चीज टाइम वेस्ट। अब भाई टाइम वेस्ट देखो, ह्यूमन के पास सब कुछ कैपेबिलिटीज है, बट एक कैपेबिलिटीज अभी नहीं है, उस पर भी लगे हुए हैं कि पास्ट या फ्यूचर ट्रेवल कर ले। टाइम हर चीज गेन की जा सकती है अगर वो खो जाए या वो चली जाए, बट अगर टाइम एक बार चला गया तो वो नहीं आ सकता। जो टाइम है बहुत प्रीशियस थिंग है, तो आप अपना टाइम बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज करें, इसे अननेसेसरी चीजों में वेस्ट ना करें। स्पेशली ऑनलाइन जो चीजें हैं जैसे कि फेसबुक है, इंस्टा है, उसमें जो रील्स, जो एड्स होते हैं, जो और यूट्यूब के शॉर्ट्स हैं, उनमें वेस्ट ना करें। काम की चीज़ें देखें, नई नई चीज़ें सीखें, बायोपिक देखें, बायोपिक से भी इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिलती हैं कि हम किसी की स्टोरी देखते हैं तो इन्फ्लुएंस होते हैं, कई सारी चीज़ें देखने को मिलती है, बुक्स पढ़ें, ठीक है। दूसरी मेन चीज़ क्या है जिससे हमारे जो माइंड की कैपेबिलिटीज़ है जो फिजिकली भी डैमेज करती हैं बॉडी को, और साथ साथ हमारा मेंटली तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है, और ये साइंटिफिकली प्रूवन है, स्मोकिंग, ड्रिंकिंग एंड ड्रग्स। आपने देखा होगा जो कंटिन्यूटी में स्मोक करते हैं या जो ड्रग्स करते हैं या फिर ड्रिंकिंग करते हैं। देखो ड्रग्स तो बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है। ड्रिंकिंग करने से भी क्या होता है, वो बोलते हैं ना कि भाई ये तो ड्रिंक करता है या करती है और इसका जो माइंड है उस लेवल पे काम नहीं करता या उस लेवल पे अच्छे से वर्क नहीं करता। वो क्यों नहीं करता? क्योंकि आपने ये बैड हैबिट कंटिन्यूटी में डेली डेली की हर वीक एंड या हर वीकली अपना क्या करना है कि हाँ ड्रिंकिंग करनी है। तो जो पॉजिटिव एनर्जी है, जो आपका माइंड पॉजिटिवली वर्क कर सकता है, आप उसको अलग वे में दूसरी तरीके से चैनलाइज कर रहे हो। तो ये सबसे दो इंपॉर्टेंट बातें हैं अभी तक की। पहला कि अननेसेसरी चीज को ज्यादा से ज्यादा देखना और अपने माइंड की जो एक्टिविटी है उसको ना करना। अब देखो ऐसे समझो कि अगर आपको अपनी बॉडी बनानी है तो जिम जाना पड़ेगा या एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, इसी तरीके से आपको अपने माइंड की भी एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। अब, अब आप क्या कर रहे हो कि जो अपने माइंड की एक्सरसाइज है कैसे होती है, अच्छी बुक्स पढ़ने से, है ना, या फिर अपने कंटेंट, अपने कंटेंट बोलो या अपने स्टडीज से रिलेटेड पढ़ने से या रूबिक गेम खेलने से, बहुत सारी एक्टिविटीज होती है। बट आप वो ना करके क्या कर रहे हो, बस लेटे हो सोफे पे, बेड पे, है ना, और देखे जा रहे हो, देखे जा रहे हो अननेसेसरी चीज। तो वो क्या होता है कि नेगेटिव इंपैक्ट आता है और वो आपके माइंड को डैमेज करते हैं। डैमेज इन दैट सेंस कि जो आपके माइंड की एक्टिविटी है, जो न्यूरॉन सेल है, वो धीरे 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 कम होती जाती है। और स्मोकिंग, ड्रिंकिंग और ड्रग्स से तो होती ही है, वो तो मेडिकली और साइंटिफिकली प्रूवन ही है, वो आप सबको पता है। तीसरा जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज है जो आज के बच्चों में eighth, ninth, seventh, even six, seven से ही स्टार्ट हो जाती है, six, seven, eight, nine, ten तक आते आते तो प्रो हो जाते हैं कि भाई वॉचिंग एडल्ट कंटेंट। अब एडल्ट कंटेंट आपको भी पता है क्या होता है, सेक्सुअली एडल्ट कंटेंट होता है जो हमें इमोशनली भी डैमेज करता है, इमोशनली कि हम हमारे फेक एक्सपेक्टेशंस बन जाते हैं हमारे जो फ्रेंड्स होते हैं या हमारे जो फैमिलीज में थोड़े बड़े होते हैं कि यार वो तो ये चीज़ें कर रहे हैं, हम क्यों नहीं कर पा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें अभी आपके लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। जो भी आप चीज़ ऑनलाइन देख रहे हो बहुत सोच समझ के बहुत ध्यान से देखो। आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो अपने पेरेंट्स से, अपने बड़े भाई से, ऐसे पर्सन से, अ, इन बात करो, टॉक करो कि जो आपसे थोड़ा सा एज में बड़ा हो। और कभी भी शर्माने की बात नहीं है, देखो हो जाती है गलती, बट क्या है कि हमें जो एडल्ट कंटेंट है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस नहीं करना है, हमें उस पर बहुत ध्यान से। और अगर इन अननेसेसरी तरीके से आप कोई चीज़ देख लेते हो या आपको, अ, इफेक्ट करती है या आपके माइंड में, अ, अलग-अलग बातें चलती रहती हैं, तो आप अपने किसी भी सीनियर से, टीचर से या इवन मुझसे भी डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। तो उसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं है। बट आपको ये जो तीन मेन चीज़ें हैं कि भाई अननेसेसरी थिंग्स नहीं करनी है, अननेसेसरी थिंग्स जो ऑनलाइन है उसको नहीं देखना है, स्मोकिंग, ड्रिंकिंग एंड ड्रग्स तो कभी नहीं करना है, वॉचिंग एडल्ट कंटेंट ये तो बिल्कुल ही नहीं करना है, ठीक है। इसके लिए एक प्रॉपर education सिस्टम है, बायो में चैप्टर भी है, उसको पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, प्रॉपर education लो। मैं ये नहीं कह रहा education मतलब, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, बहुत सारी ऐसी डिजीज़ होती हैं जो इम्प्रॉपर education की वजह से आपको हो सकती है इन फ्यूचर या होने के चांसेस होते हैं। तो ये जो लास्ट वाली लाइन है इसको बिल्कुल हटा दो अपने माइंड से और लग जाओ। तो ये बहुत बड़ा रीजन है कि आपका जो माइंड है गलत डायरेक्शन में या नेगेटिव तरीके से इन्फ्लुएंस होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है, और थोड़ा सा प्यूबर्टी की एज में, टीनेज की एज में हार्मोनल चेंज की वजह से ये ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। ठीक है, अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, things to improve your mind. और इसके लिए मैं थोड़ा सा छोटा हो जाता हूँ ताकि आपका ये जो कंटेंट छिप रहा है ये दिख जाए। अब देखो, things to improve your mind सबसे मेन यही पेज है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? देखो कि इसमें मैंने आपको ऐसे ऐसे ट्रिक्स बताई हैं, ऐसे ऐसी बातें बताई हैं कि आप अपने माइंड को इंप्रूव कर सकते हो। मेन काम क्या है हमारा, जो प्रॉपर थीम है इस video का क्या है, how to improve या how to sharp your mind. तो शार्प माइंड करने के लिए क्या-क्या चीजें हैं, ये साइंटिफिकली प्रूवन है, सेल्फ एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि देखो, स्टार्ट प्लेइंग रूबिक क्यूब। अब ये क्या है कि जैसे कि हम किसी भी पार्ट की, ह्यूमन बॉडी पार्ट की ग्रो करना है या उसको अच्छे से करना है तो हम एक्सरसाइज करते हैं, तो हमारा माइंड भी तो ह्यूमन बॉडी पार्ट है ना, तो उसकी भी एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, उसकी भी एक्टिविटी करनी पड़ेगी। तो आप क्या करो, सबसे पहले रूबिक गेम लो और उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व करने के लिए लग जाओ। तो आपका माइंड क्या होगा, या चेस बोलते हैं ना कि जो चेस खेलते हैं उनका माइंड बहुत शार्प होता है। क्यों? क्योंकि वो ट्रिक्स एंड टिप्स सीखते रहते हैं, ट्राई करते रहते हैं और वो अपने माइंड में सीखते रहते हैं, सीखते रहते हैं, माइंड को चलाते रहते हैं, चलाते रहते हैं। तो अगर चेस भी नहीं खेलो तो स्टार्ट प्लेइंग रूबिक क्यूब। अब चेक, चेस के लिए भी मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूं आपको क्योंकि चेस के लिए एक पार्टनर चाहिए। तो ये गेम है कि आप अप-, अपना अकेले से खेल सकते हो, तो इसको खेलो और जल्दी से जल्दी इसको सॉल्व करने की ट्राई करो, पहले मिनट्स में, फिर सेकंड्स में, फिर मिली सेकंड्स में तो नहीं बट कम से कम टाइम में, ठीक है। उससे मेन बात क्या है, देखो ये तो है ही है कि इससे मैं सबसे पहले गेम, गेम की बात की गई। अगर मैं पहले ही लाइन लिखते ना कि रीड गुड बुक्स, तो सर वैसे ही इतना पढ़ते हैं, फिर अलग से बुक पढ़ें। तो भाई पहले जो गेम्स है जिनमें माइंड चलता है, चेस खेल सकते हो आप, ये खेल सकते हो, इवन ऑनलाइन वैसे बहुत सारे गेम्स है जैसे कि स्पेल द वर्ड आता है एक गेम है ना, क्रॉस जंबल वर्ड आता है, पजल्स आते हैं, उनको सॉल्व कर सकते हो। Read good books to exercise your mind. Book बहुत ज़्यादा नेसेसरी है। जितना आप ऑनलाइन तो आप हर चीज़ देख ही रहे हो, पढ़ रहे हो, कर रहे हो, but once you go through the offline world then there is no back. ये एक मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि जब आप एक बार बुक्स में या नेचर के थ्रू या कैसे भी ऑफलाइन ज़्यादा अपने फ्रेंड से, अपने पेरेंट्स से, अपने टीचर से कन्वे करने लग जाओगे तो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा और आप अच्छे जो माइंड एक्टिविटी है वो ज़्यादा होगी। इवन देखो मैं ऑनलाइन होते हुए मैं आपको ये बात बोल रहा हूँ कि बुक्स पढ़ो ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि हमारा जो माइंड है इजीली डाइवर्ट हो जाता है जब हम ऑनलाइन पढ़ रहे होते हैं, ऑफलाइन में वो देखो, ऑफलाइन में क्या आपका फ़ोन साइड में रखा है, उसकी नोटिफिकेशंस बंद रखो, मैंने पहले ही बता रखा है। और आप जब अपनी बुक पढ़ोगे, कोई भी अच्छी से अच्छी बायोपिक पढ़ लो, मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ सब्जेक्ट रिलेटेड बुक पढ़नी है, कोई बायोपिक पढ़ो, मोटिवेशनल पढ़ो, किसी अच्छे से लेक्चर सीरीज पे देख लो, या कोई भी X Y Z offline book पढ़ोगे तो आपको उससे नए नए वर्ड्स भी सीखने को मिलेंगे, आपका माइंड एक्टिव रहेगा और आपकी पढ़ने की हैबिट भी बढ़ेगी। देखो दो तीन चार चीज़ें एक साथ होती है, आपका माइंड एक्टिव रहता है, आप ऑफलाइन बुक पढ़ोगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, फिर आपकी पढ़ने की जो हैबिट है वो इंक्रीज होगी। तो क्या करना है, read good books to exercise your mind, ठीक है। जो भी आपके जोनर की हो, जो भी आपकी फेवरेट हो, जो भी आपको इंटरेस्ट हो, उस इंटरेस्ट से रिलेटेड बुक पढ़ें और बस अपने माइंड की एक्टिविटी करें। अब देखो, do exercise to increase neurons in your brain. अब ये क्या चीज़ है भाई, देखो न्यूरॉन सबको पता है जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल होते हैं जो पूरी बॉडी से ब्रेन में जाते हैं और फिर ब्रेन जो कमांड देता है किसी भी बॉडी पार्ट को वहां से जाते हैं, तो उनको न्यूरॉन्स बोलते हैं। अब होता क्या है कि जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारा हार्ट जो है बहुत तेजी से पंप आउट करता है। इवन आप सिंपल फिजिकल एक्सरसाइज कोई सी भी रनिंग वगैरह या रोप स्किपिंग वगैरह कुछ भी करके देख सकते हो तो आपका जो हार्ट है वो ज़्यादा स्पीड से पंप करेगा। उस प्रोसेस में क्या होता है कि जब ज़्यादा स्पीड से पंप करेगा तो जो बॉडी में ब्लड में ऑक्सीजन है वो ज़्यादा स्पीड में गो थ्रू होता है थ्रू आउट द बॉडी, और ऑब्वियसली बॉडी में हो रहा है तो माइंड में भी जाएगा। तो जो ऑक्सीजन लेवल है वो माइंड में बढ़ता है, और जब ऑक्सीजन लेवल माइंड में बढ़ता है बेटा लोग तो न्यूरॉन्स बढ़ते हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो है जो वो बढ़ते हैं। तो जो हमारा माइंड का वो पार्ट जो एक्टिव नहीं होता या काफी टाइम से अनयूज्ड रहता है, वो वाली लाइन है ना कि ये अनयूज्ड ब्रेन है, तो unused part of brain, unused part of brain is get active, is get active. Active कब होता है कि जब हम एक्सरसाइज करते हैं। तो जब हम कोई भी फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं तो हमारा जो हार्ट है वो अच्छे स्पीड से पंप आउट होता है, और पंप आउट होने से क्या होता है कि ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है। ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होने से कि ऑक्सीजन जो है थ्रू आउट द बॉडी जाती है, इवन माइंड में भी जाती है। तो जो अनयूज्ड पार्ट ऑफ ब्रेन है, जैसे कि थ्री इडियट्स में बोलते हैं कि ये दो अनयूज्ड ब्रेन है, उसी तरीके से जो अनयूज्ड पार्ट ऑफ ब्रेन है वो क्या हो जाता है, एक्टिव हो जाता है, उसमें भी न्यूरॉन सिग्नल्स पहुंच जाते हैं। तो हमारा जो पार्ट ऑफ ब्रेन है जो अनयूज्ड है, अब मैं ये नहीं बोल रहा कि सबके ब्रेन अनयूज होते हैं या ब्रेन अनयूज होते हैं, नहीं, देखो दिमाग सबका चलता है, शार्प सबका होता है, उसको सही डायरेक्शन में चलाना, उसको ऐसी एक्टिविटी करना कि वो और ज्यादा शार्पन हो, वो आपके हाथ में है, और उसी से रिलेटेड हमारी ये video है, ठीक है। तो do exercise to increase neurons in your brain. अब उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि आपने एक्सरसाइज कर ली, आपने गुड बुक पढ़ ली, बट अगर आप हेल्थी खा नहीं रहे, अगर आप हेल्थी खा नहीं रहे, आपका स्लीप शेड्यूल अच्छा नहीं है, एट से दस आवर की आप स्लीप नहीं ले रहे, ज़्यादा पानी नहीं पी रहे, तो होगा क्या कि आपकी जो बॉडी है, जो आपका माइंड है, वो अच्छे से वर्क नहीं करेगा। क्योंकि देखो बॉडी माइंड क्या है, बॉडी से रिलेटेड है। तो अगर आप अच्छा खा नहीं रहे तो आप बीमार पड़ोगे, बीमार पड़ोगे तो ऑब्वियसली माइंड की क्या ही एक्सरसाइज करोगे, है ना। तो इसी तरीके से स्लीप शेड्यूल बेकार रहेगा तो आप फोकस ही नहीं कर पाओगे किसी भी चीज़ में। आप चाहे ऑफलाइन पढ़ो, ऑनलाइन पढ़ो, कुछ नई चीज़ें सीखो, तो जब फोकस नहीं होगा, क्योंकि आठ से दस घंटे सोए नहीं, अब सोए नहीं तो ध्यान ही नहीं लग रहा है, बुक पढ़ रहे हैं तो नींद आ रही है, कुछ काम की चीज़ देख रहे हैं, कंटेंट देख रहे हैं तो नींद आ रही है। तो अच्छा खाना, स्लीप एट टू टेन आवर्स और ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना, क्योंकि देखो हमारी जो बॉडी में सेवेंटी परसेंट वाटर कंटेंट है या वाटर है, तो अगर आपकी बॉडी में वाटर का लेवल लो जाएगा तो आपका बीपी लो जाएगा, ब्लड प्रेशर लो जाएगा, आपको चक्कर आते रहेंगे, तो सो मैनी थिंग्स। तो ये तो कही कही बात है, जैसे कि आपके पेरेंट्स ने बहुत बार बोली होगी, भाई हेल्थी खाना खाओ, अच्छे से सो, अच्छे से दबा के पानी पियो। अगर पानी पीने की आदत छुटी हुई है तो एक सबसे ईजी एग्जाम्पल बताता हूँ कि जहां भी आप बैठ के पढ़ते हो या कोई एक्टिविटी करते हो सिटिंग वाली, उसके आसपास अपनी एक वाटर बॉटल रख लो या पानी का ग्लास रख लो या जग रख लो, तो जब आपके पास रहेगा तो आप कंटिन्यूटी में पानी पीते रहोगे। कई बार क्या होता है कि पानी की प्यास लगती है बट वो दूर होता है, तो उठ के जाने के आलस में यार कि यार मैं पढ़ रहा हूँ या कुछ देख रहा हूँ या वेब सीरीज देख रहा हूँ या कुछ भी मूवी देख रहा हूँ या देख रही हूँ, हम नहीं जाते। तो ये काम कर लो तो वाटर वाली तो प्रॉब्लम ऐसे सॉल्व हो जाएगी। हेल्थी खाना आपके हाथ में है और स्लीप लेना भी, बट ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके माइंड को अपने आप को, मतलब आपको अपने माइंड को शार्प करना है तो ये बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब उससे भी ज़्यादा ज़रूरी क्या है, do breathing exercise and meditation if possible. देखो मैं मेडिटेशन के लिए इसलिए नहीं बोल रहा हूँ अभी इस लेवल पे, क्योंकि मेडिटेशन के लिए बहुत ज़्यादा पीसफुल और शांत माइंड की ज़रूरत होती है। तो एक चीज़ आप एक्सरसाइज के पर्पज से कर सकते हो कि ब्रीथिंग एक्सरसाइज कर सकते हो। तो अगेन ब्रीथिंग एक्सरसाइज से क्या होगा कि जब आप ब्रीथिंग एक्सरसाइज करोगे तो जो आपका हार्ट है वो अच्छे से पंप आउट करेगा, ऑक्सीजन इनटेक जाएगी, है ना, ऑक्सीजन जाएगी तो आपके माइंड में जाएगी, और फिर क्या होगा, अगेन इस वाली लाइन पे बैक हो जाते हैं कि न्यूरॉन्स जनरेट होंगे। Do exercise to increase neurons, जो आपके न्यूरॉन्स है, जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स है वो इंक्रीज हो जाएंगे। तो अभी मैंने आपको क्या बताया है कि देखो सबसे पहले क्या करना है कि ये गेम खेलना स्टार्ट कर देना। चेस भी खेल सकते हो इसी के साथ साथ, अगर आपके कोई सिबलिंग है छोटा या बड़ा तो उसके साथ कि भाई मेरे को आपके साथ चेस खेलना है, ठीक है। तो स्टार्ट प्लेइंग रूबिक क्यूब और you can play chess also, ठीक है। दूसरा क्या है, read good books to exercise your mind. आप जैसे ही बुक पढ़ोगे तो आपको ऑटोमेटिकली लगेगा कि आप नए नए वर्ड सीख रहे हो, नई नई अच्छी स्टोरीज पढ़ रहे हो या फिर बायोपिक पढ़ रहे हो या कुछ भी जो आपके इंटरेस्ट की बुक हो। एक्सरसाइज से तो ओवरऑल बॉडी का ग्रोथ होगा, अच्छी रहेगी, फिजिकली फिट रहोगे तो माइंड भी अच्छा होगा। और फिजिकली फिट रहने के लिए एक और नेसेसरी चीज़ है, eat healthy, sleep eight to ten hours and drink more water. देखो दो तरीके से आप फिजिकली फिट रह सकते हो, अपने माइंड को शार्प कर सकते हो और अपने माइंड को एक्टिव कर सकते हो। पहला, एक्सरसाइज करो और उतना ही परसेंटेज में जितना आप एक्सरसाइज से फिट रख सकते हो खुद को, उतना ही अच्छे खाने से, अच्छे से सोने से और ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने से, या अभी जैसे गर्मी ज़्यादा है तो ग्लूकोन डी या लिक्विड वगैरह। Do breathing exercise and meditation if possible. Meditation if possible क्यों लिखा है? क्योंकि मेडिटेशन के लिए बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, like peaceful environment, peaceful mind, peaceful so many things. तो मेडिटेशन बहुत लास्ट की स्टेज है। इन सब चीज़ों को भी कर लोगे तो आपका जो माइंड है 102% शार्प हो जाएगा। तो मैं ये लिख के गारंटी दे सकता हूँ कि अगर आपने इनमें से एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये दो तो मैंडेटरी हैं, इन तीन में से कोई और दो भी कर ली, ठीक है, मतलब एक, दो, तीन, चार, पाँच, चार कोई भी चीजें कर ली तो आपका माइंड 102% शार्प हो जाएगा। तो अभी इस video को करते हैं रैप खत्म, और मैं आपका अपना physics buddy from CBSE special channel आपसे लेता हूं अलविदा। उससे पहले इस video को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत thank you. ठीक है बच्चों लोग, इसी के साथ साथ जैसे मैंने आपको पहले ही बताया है कि आपको हमारी इस video के डिस्क्रिप्शन लिंक में ये टेलीग्राम का चैनल मिल जाएगा, ये इंस्टाग्राम का चैनल मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का चैनल जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि जो हमारा कंटेंट है, जो एनोटेशंस हैं, जो डीपीपीज हैं, वो आपके पास तक आती रहे फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही साथ जो हमारी, अ, वीडियोस आती हैं, न्यू वीडियोस आती हैं, वो आपके पास तक उनकी नोटिफिकेशन आती रहे। और CBSE स्पेशल जो हमारा इंस्टाग्राम का चैनल है, जो हम टू डू लिस्ट डालते हैं कि नेक्स्ट डे क्या होगा, क्या हम करने जा रहे हैं, जैसे कि अभी हमने एक समर कैंप स्टार्ट कर रखा है, वो भी देखें। तो अभी सभी को नमस्ते, राम राम, सलाम। मैं आपका अपना physics buddy niteen Arya from CBSE special channel अभी लेता हूं आपसे अलविदा। और ऐसे ही video के लिए और कंटेंट वाली video के लिए हमारे चैनल CBSE स्पेशल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड्स ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके बेटा लोग, बाय बाय।